एजेंसी न्यू टॉपिक है अपना, मीनिंग और डेफिनेशन हमने समझी थी। एजेंट एंड प्रिंसिपल। अब देखो एसेंशियल फीचर्स करते हैं अपन, एसेंशियल एलिमेंट्स ऑफ एजेंसी में देखो फर्स्ट पॉइंट प्रिंसिपल, मैंने बताया था हम किसके बीच का रिलेशन पढ़ेंगे अपन, एक प्रिंसिपल का और एक एजेंट का। कल बताया था मैंने आप लोगों को, याद आ रहा है कुछ?
Yes ma'am.
तो देखो पहला, there must be a principal for creating agency. अगर कोई प्रिंसिपल नहीं होगा जो हमको एजेंसी देगा अपने पर्टिकुलर प्रोडक्ट की, अपने पर्टिकुलर ब्रांड की, अपने पर्टिकुलर बिजनेस की, तो तब तक एजेंसी का कॉन्ट्रैक्ट कैसे होगा? तो एजेंसी के लिए एक प्रिंसिपल का होना जरूरी है। मतलब एनी पर्सन, इसमें बोलता है who is the age of majority according to the law, मतलब जो कॉम्पिटेंस टू कॉन्ट्रैक्ट की तीन कंडीशन थी ना, माइनर वाला यानी मेजर एज होना चाहिए, साउंड माइंड होना चाहिए, person not disqualified by law. तो ऐसे पर्सन में एम्प्लॉय एन एजेंट, ऐसे पर्सन एजेंट एम्प्लॉय कर सकते हैं, और कभी-कभी एक या एक से ज्यादा प्रिंसिपल हो सकते हैं, को प्रिंसिपल्स। क्लियर है ये point? There must, there must be a principal for creating agency, ये पॉइंट याद रखना। नेक्स्ट देखो सेकेंड में, द एजेंट, ऑब्वियस है अगर हम एजेंसी पढ़ रहे हैं तो हमारे पास प्रिंसिपल होगा तो ऑब्वियस है एजेंट भी होगा, यही इसके बेसिक फीचर्स होंगे। तो agent, an agent is necessary for the establishment of relation of agency.
नेक्स्ट इसमें देखो एक एग्रीमेंट होगा, एन एग्रीमेंट किस किस के बीच में होगा एक agreement. An agency should be created by an agreement between principal and agent. ये एक्सप्रेस भी हो सकते हैं या इम्प्लाइड भी हो सकते हैं। आगे देखो, कंसिडरेशन नॉट नेसेसरी, कंसिडरेशन जरूरी नहीं है कि इसमें हो। अगर हमको एजेंसी क्रिएट करनी है तो उसके लिए ये बिल्कुल भी जरूरी नहीं है कि हम उसको कंसिडरेशन दें। अगर हम उससे किसी चीज की एजेंसी ले रहे हैं ऐसी चीजों में, तो जरूरी नहीं होता है कि हम सामने वाले को उसके बदले पैसे दें। कभी-कभी क्या होता है, सपोज अगर हम रेमंड की फ्रेंचाइजी ले रहे हैं, एक काइंड ऑफ एजेंसी हुआ, हमको शॉप खोलनी है, हमने रेमंड वाले के साथ डीलिंग की, उसने हमको मटेरियल प्रोवाइड किया जितने का, उसका हमने उसको सामान, अ, क्या अमाउंट पे किया, ठीक है, ये तो बिजनेस टर्म्स हुआ। लेकिन जब ये एग्रीमेंट बना कि हम आपसे सपोज एग्जाम्पल ही है कि अगर हम आपसे रेमंड का फ्रेंचाइजी लेना चाहते हैं तो उस समय हम उसको पैसे नहीं देंगे, हम उसको कंसिडरेशन नहीं देते हैं, या फिर दे भी सकते हैं वॉट एवर द पॉलिसी, ठीक है। तो consideration not necessary for the creation of agency, याद रखना। रनिंग बिजनेस को चलाने की बात नहीं हो रही है, फॉर द क्रिएशन, क्रिएशन के लिए रिक्वायरमेंट नहीं होता है। आगे देखो, रिप्रेजेंटेटिव कैपेसिटी, हम इसमें एक रिप्रेजेंट करता है एक पर्टिकुलर फर्म को, एक पर्टिकुलर कंपनी को, तो रिप्रेजेंटेटिव कैपेसिटी, ये कल भी मैंने बताया था कि जो एजेंट है वो क्या करता है, रिप्रेजेंट करता है। आगे देखो, नेक्स्ट होगा इसमें गुड फेथ, ऑब्वियस है, अगर हम एजेंसी ले रहे हैं सामने वाले से तो गुड फेथ पे लेते हैं, या वो भी जब हमको देता है तो गुड फेथ पे ही देगा। आगे देखो, the competence of the principal, principal मैंने अभी भी बताया आपको, कॉम्पिटेंस, कॉम्पिटेंस क्या है, कॉम्पिटेंस टू कॉन्ट्रैक्ट की बात हो रही है, कैपेसिटी टू कॉन्ट्रैक्ट टॉपिक किया था हमने यूनिट वन में, क्या क्या कैप, क्या उसमें था, कैपेसिटीज क्या थी, कैपेसिटीज टू कॉन्ट्रैक्ट में इसमें फर्स्ट क्या था बताओ, मेजॉरिटी एज। नेक्स्ट क्या था इसमें, साउंड माइंड।
तो ये कॉम्पिटेंस ऑफ द प्रिंसिपल, तो जिससे हम एजेंसी ले रहे हैं वो कॉम्पिटेंस होना चाहिए फॉर द कॉन्ट्रैक्ट। ऐसी सिचुएशन में ना ये फर्स्ट और सेकंड पॉइंट ही काम आएगा, ये थर्ड पॉइंट काम नहीं आता। क्लियर है? एलिमेंट्स ऑफ एजेंसी, कोई डाउट है एजेंसी के मीनिंग, डेफिनेशन, फीचर्स, इंट्रोडक्शन में तो जल्दी से पूछो।
मैम वो सिक्स्थ पॉइंट को एक बार समझाइए तो।
गुड फेथ में क्या नहीं समझ में आता है बेटा, बताओ क्या होता है गुड फेथ? होता क्या है गुड फेथ में, को ये बताओ। बताओ, अरे गुड फेथ की मीनिंग बताओ कोई।
मैम भरोसा।
कॉलेज।
बस, तो एजेंट है वो क्या करेगा और जो प्रिंसिपल है एक दूसरे को सारे मटेरियल फैक्ट्स जो भी होंगे उनके टर्म्स ऑफ कॉन्ट्रैक्ट से रिलेटेड कुछ भी बातें वो छुपाएँगे नहीं, एक दूसरे से डिस्क्लोज करेंगे। An agent must disclose the material facts to the principal. कोई भी बातें छुपाना नहीं है, सब कुछ क्लियर कर रखना है। पॉइंट्स, अगर तुम्हारे पास कोई केस भी है तो तुम सब चीजों को क्लियर रखोगे, बस यही सब होता है इसमें। गुड फेथ, अगर आपको किसी के ऊपर भरोसा नहीं है तो आप उसके साथ कॉन्ट्रैक्ट या एग्रीमेंट में कैसे आएँगे? आएँगे क्या? कभी नहीं। इवन आप लोग जब एक दूसरे के साथ अपना नंबर भी शेयर करते हैं तो एक फेथ के उस पर करते हैं ना, yes he is the right person या ही इज द, हम इसको दे सकते हैं अपना नंबर। करते हैं कि नहीं आप लोग ये चीज?
Yes ma'am.
बस वही है गुड फेथ बेटा। और बोलो, बताओ, और, और डाउट बताओ जल्दी से, आगे बढ़े।
Yes ma'am.
Yes ma'am.
अब देखो मोड्स बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, एग्जाम में पूछता ही है आप लोगों के। मेथड्स या फिर मोड्स बोल सकते हैं क्रिएटिंग एजेंसी, मेथड्स और मोड्स ऑफ क्रिएटिंग एजेंसी। देखो इसमें अब देखो, जब एजेंसी क्रिएट होगी तो जो रिलेशनशिप है किसका, प्रिंसिपल और एजेंट का, वो कैसे क्रिएट होगा? तो पहला है एजेंसी बाय एक्सप्रेस एग्रीमेंट, सेकंड है एजेंसी बाय इम्प्लाइड एग्रीमेंट। अब देखो एक्सप्रेस में क्या होता है, एक्सप्रेस की मीनिंग बताओ कोई। एक्सप्रेस में मैंने बताया है या तो फिर वो, हाँ वेरी सिंपल, या तो फिर वो ओरल होगा या तो फिर वो क्या हो जाएगा, रिटर्न होगा।
ओरल या रिटन।
ओरल और रिटर्न। तो हम सामने वाले के साथ बात करके भी एजेंसी ले सकते हैं या एक पेपर वर्क करके भी एजेंसी ले सकते हैं। तो बस इसमें और कुछ नहीं है। बस इसमें क्या रहता है, अगर रिटर्न है तो एक लीगल डॉक्यूमेंट क्रिएट हो जाएगा, अ रिटर्न लीगल डॉक्यूमेंट। अगर इम्प्लाइड है, इम्प्लाइड क्या होता है बताओ?
Ma'am non verbal.
हाँ, क्या बोला किसी ने? बोलो।
Non verbal.
Non verbal नहीं बेटा, देखो नॉन वर्बल ना इस आ जाएगा एक्सप्रेस में, ओरल और रिटर्न। जो नॉन वर्बल, नॉन वर्बल अलग चीज है, बहुत डिफरेंट है इसमें नॉन वर्बल। इम्प्लाइड का मतलब मैंने बताया था आप लोगों को यूनिट वन पे, हम जब हम करते थे टाइप्स ऑफ कॉन्ट्रैक्ट, तो मैंने बताया था इम्प्लाइड कॉन्ट्रैक्ट क्या होता था। इम्प्लाइड कॉन्ट्रैक्ट याद है किसी को? बताया था ना मैंने, ऐसी सिचुएशंस का आना कि ऑटोमेटिक, जैसे एक वो, वो वाला बताया था मैंने, एक बस वाला बताया था, जगह जब अपन बस में ट्रैवल करते हैं तो वो जो कॉन्ट्रैक्ट होता है, जब हम उनको बिना बोले ही हमको पता है कि अगर हम बस सर्विस यूज करते हैं तो हमको उसके लिए क्या देना पड़ेगा, एक अमाउंट पे करना पड़ेगा। अगर हम ट्रेन में ट्रैवल करते हैं तो जो कॉन्ट्रैक्ट होता है रेलवे और हमारे बीच में वो इम्प्लाइड है, उसमें कुछ बोलने की जरूरत नहीं है, वो बेसिक अंडरस्टैंडिंग होगी उस चीज पे कि yes if we are travelling from train तो हमको एक टिकट लेना पड़ेगा और वो जो कंसिडरेशन का अमाउंट है, मतलब जो टिकट का अमाउंट है वो रेलवे वालों के लिए क्या हो जाएगा, कंसिडरेशन, और हम जो उसमें ट्रेवल करेंगे उसकी सर्विस यूज करेंगे वो आ रहा है समझ में इम्प्लाइड वाला।
Yes ma'am.
तो ऐसे इम्प्लाइड एग्रीमेंट आप लोग रिवाइज करते चलो पीछे का, जो भी हम बीआरएफ में पढ़ रहे हैं सब कनेक्टेड है एक दूसरे से। जहाँ पे आप लोगों ने रिवीजन छोड़ा सब कुछ भूल जाओगे। एजेंसी बाय इम्प्लाइड एग्रीमेंट में तो जो रिलेशनशिप है इसमें, the relationship of principal and agent need not be expressly constituted, ठीक है, जरूरी नहीं कि उसको कंस्टिट्यूट किया जाए, क्योंकि जब हम रेलवे के साथ, अ, रेलवे में हम ट्रैवल करने के लिए टिकट लेते हैं तो क्या हम उनके साथ एक, अ, क्या बोलते हैं कॉन्ट्रैक्ट में आते हैं क्या, कुछ पेपर वर्क करते हैं क्या? नहीं। तो जो ये वाला रिलेशनशिप है, या कौन सा वाला, इम्प्लाइड वाला, तो the relationship of principal and agent need not be expressly constituted, ठीक है, and can be brought about and can be brought about by implication of a case, ठीक है। तो ऐसे कुछ सिचुएशंस आते हैं या कुछ ऐसे केसेस आते हैं तो ऐस, अ, ऐसे कॉन्ट्रैक्ट्स को हम क्या बोलते हैं, इम्प्लाइड कॉन्ट्रैक्ट या इम्प्लाइड एजेंसी। इसको भी मैं टू पार्ट्स में डिवाइड करूँगी, एजेंसी बाय इम्प्लाइड एग्रीमेंट को। पहला एजेंसी बाय, ये इम्प्लाइड के टाइप्स हैं, estoppel, S T O double P E L, agency by estoppel. इसका मतलब क्या होता है, देखो जो रूल है, the rule of estoppel says that जब कोई पर्सन बाय his words बोल के या कुछ ऐसा काम करे देखो एजेंसी बाय एस्टॉपल, तो इसको सिर्फ इतना लिखना, where a person by his words, ठीक है, where a person by his words led to believe another person certain set of circumstances, बस इतना लिखना तो क्लियर हो जाएगा। हाँ, इसका एक एग्जाम्पल जरूर देना कि बी है वो अपने आप को एज अ रिप्रेजेंटेटिव या अपने आप को एज एन एजेंट प्रेजेंट कर रहा है, किसका, सी का, और वो किसके पास काउंटर सेलिंग के लिए गया है, डी के पास। तो जब आप लोग याद रखना, जब अपन एग्जाम्स में ये जो पॉइंट्स लिखे एजेंसी बाय एक्सप्रेस, तो इसका एक एग्जाम्पल, एजेंसी बाय इम्प्लाइड, तो इसमें एजेंसी बाय एस्टॉपल की मीनिंग दी दो लाइन की और फट से एक एग्जाम्पल। नेक्स्ट आएगा इसमें एजेंसी बाय नेसेसिटी। ये नेसेसिटी वाला जो पॉइंट है ये इमरजेंसी सिचुएशंस के लिए गवर्नमेंट ने क्रिएट किया है कि अगर कोई ऐसी सिचुएशन आ जाए, बहुत इमरजेंसी है, तो हम उसके बिहाफ पे एक्ट कर सकते हैं। सपोज अगर आ, किसी का कोई हाउस है मुंबई में, वो लोग अपने घर को क्या लॉक करके कहीं घूमने चले गए, सपोज उसके घर में आग लग गई, तो उसका जो नेबर है, अगर उसके पास उसको उसका मॉरल ड्यूटी क्या बोलता है उसके नेबर का कि फायर वालों को बुलाए, फायर ब्रिगेड, और क्या उसके घर की आग को बुझाए और उसके उसके बिहाफ पे नेसेसरी स्टेप्स ले उसके घर को बचाने के लिए। तो एजेंसी बाय नेसेसिटी ये फॉर द इमरजेंसी सिचुएशंस के लिए गवर्नमेंट ने दिया कि अगर किसी के पास किसी, कोई राइट्स ही नहीं होंगे, सामने वाले का घर जल रहा है तो जलते रहे, तो फिर मॉरल ड्यूटी जो इंसानियत बोलते हैं, नैतिकता, ह्यूमैनिटी, वो कहाँ से आएगी? तो ऐसे सिचुएशंस के लिए एजेंसी बाय नेसेसिटी। फर्स्ट था agency by express agreement, second था एजेंसी बाय इम्प्लाइड एग्रीमेंट, उसमें दो किया, एजेंसी बाय एस्टॉपल और एजेंसी बाय नेसेसिटी। अब थर्ड देखो, agency by ratification. Agency by ratification means क्या होता है? रेटिफिकेशन का मतलब बताओ,
मैम अनुसमर्थन।
वो क्या होता है?
नहीं वो थोड़ा पता था तो बता दिया। रिलेटेड।
अरे मतलब बताओ ना उसका मतलब, किस टाइप का समर्थन बताओ। बोला तो सही, पर कैसा? देखो तुमने जो वर्ड हिंदी में यूज किया, तुमने गूगल किया या मुझे नहीं पता, कैसे पता चला तुमको इतना भारी वर्ड?
नहीं मैम गूगल ही किया।
पता था मुझे, गूगल ही किया था तुमने। देखो, कंफर्म करना, कोई एक्ट हो चुका है उसको कंफर्म करना, confirmation of an act which has already been done. Suppose आप किसी के बिहाफ पे कुछ काम कर रहे हो, अगर हम किसी के बिहाफ पे कुछ काम कर रहे हैं, हमने डील भी कर ली सारी, तो हमने जिसके साथ डील किया वो एंड मोमेंट पे बोलता है पहले आप कंफर्म तो करवाओ कि आप सच में उसके बिहाफ पे काम कर रहे हो कि नहीं। तो वो पर्सन कंफर्म करेगा यस कि he is acting on my behalf, कि वो मेरे बिहाफ पे ही काम कर रहा है, यानी वो उसको क्या कर रहा है, कंफर्म कर रहा है उसके एक्ट को which has already been done. Agency by ratification इसको बोलते हैं। ऐसी एजेंसी का एक और नाम बोलते हैं ex post facto agency. Ex post facto agency. Clear है? अब इसके कुछ इंपॉर्टेंट रूल्स है रेटिफिकेशन के। इंपॉर्टेंट रूल्स, इंपॉर्टेंट रूल्स क्या है? पहला तो नॉलेज होना चाहिए सामने वाले को, जो कंफर्म कर रहा है उसको सच में पता होना चाहिए कि that he is acting on my behalf, तो नॉलेज इज एसेंशियल। नेक्स्ट देखो, जो रेटिफिकेशन है कैनॉट इंजूर थर्ड पार्टी। दूसरा इफेक्ट ऑफ रेटिफिकेशन क्या होते हैं ये भी पता होना चाहिए सबको कि उसका क्या प्रभाव पड़ने वाला है। अगर सामने वाले ने कंफर्म भी कर दिया तो what will be the consequences, you have to be ready for that. Effect of ratification, फिर agency by operation of law. Agency by operation of law में क्या होगा, उसमें जैसे पार्टनरशिप वगैरह के एक्ट्स होते हैं ना, ये सब आते हैं इसमें। जैसे, अ, कंपनी क्रिएट होती है तो उसको बोलते हैं फर्म।
तो जब पार्टनर्स मिलते हैं और एक फर्म स्टार्ट करते हैं पार्टनरशिप, तो ऐसे जो कॉन्ट्रैक्ट्स होते हैं उनको बोलते हैं agency by operation of law. Clear है यहाँ तक कोई डाउट?